तेजस्वी भैया पर भी हम गाए थे। मैं नहीं चाहती कि मैं फिर से दोबारा उस वर्ड को हाँ हाँ और वो वर्ड को मैं दोबारा दोहराऊं कि अन धन चोरावा हो कुछ वो ना लिहले हो, आइन का दीदिया के बन्हले मोटरिया, कमर के नीचे पहिर के आ घूमेली साड़ी हो, तीनों बहिनिया तीनों खिलाड़ी हो।
वो कंट्रोवर्सी में फंसूं।
ये मैं लालू सर के जन्मदिन पे गाई थी। मुझे बोला गया था कि गोर तू त रहला भसुर भैला चित का बर साचो के, कोटवा पहिरला से हीरो ना कहई बाए तेजस्वी जी, कि कहिया के चलल तू हवाए शैलेश भेड़ुआ।
उनके जगह। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ और आप Bharat ek nayi soch देख रहे हैं। अभी बिहार में हैं और एक खूबसूरत सी लड़की जो करीब छः महीने या सात महीने पहले खूब वायरल हुई, तमाम ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पर आप जहाँ देखें, बस एक लड़की, आपका एक ग्रुप था, तीन बहनें थी, वो वायरल हो रही थी और उनका जो गाना था वो लोग बहुत पसंद कर रहे थे। क्यों? क्योंकि एक तो ये लोकगीत था, अपने गांव देहात में अ, कभी भी बारात आती है तो लोग ऐसे गीत गाते हैं, लेकिन जब थोड़ा पॉलिटिकल तड़का लग जाए उसमें, किसी, किसी एक इंसान को आप गा रही हो, वो इंसान जिनकी अपनी एक प्रसिद्धि है, अपना एक नाम है, ऊपर से वो राजनेता हो, तब तो वायरल होने का मतलब एक होता है ना कि मौके पे चौका नहीं छक्का लग गया, वैसा कुछ। हमारे साथ हेमा जी हैं, बहुत स्वागत है आपका।
आ, भारत नई सोच के जितने भी दर्शक हैं सबको मेरा प्रणाम है। और बहुत अच्छा लग रहा है कि पल्लवी जी यूपी से चल के बिहार में आई हुई हैं। और
आप तो खूब वायरल हुई, तो लोग क्या कमेंट में क्या लिख रहे थे कि मतलब हमारे दिल में भड़ास था, आपने निकाल दिया बोल के, ऐसा कुछ?
हाँ, नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। बहुत लोगों का कमेंट्स भी हम देखते थे, उस वक्त तो टाइम ही नहीं मिल रहा था कमेंट्स देखने का, चाहे हाँ बहुत ज़्यादा इंटरव्यू हो रहा था।
खूब इंटरव्यू, इंटरव्यू, इंटरव्यू।
और काफ़ी अच्छा लगा था कि हमारे पारंपरिक गीत को इतना प्यार आशीर्वाद मिला।
हम्म, वो एक गीत हो जाए उसके बाद बात आगे बढ़ाएंगे।
पारंपरिक गीत में हमें तो वहाँ पे बोला गया था पहले स्टार्टिंग में कि बेटा शादी का माहौल था वहाँ, संगीत का माहौल था, लेकिन वहाँ पे मुझे बोला गया था सोहर गाने के लिए।
हम्म,
तो स्टार्टिंग में हम सोहर ही गाए थे कि
हम्म, हम्म। लेकिन सोहर नहीं वायरल हुआ, वायरल हुआ उनके कपड़े को लेके आपका जो गाना था।
वायरल हुआ। हाँ हाँ हाँ, पता नहीं तेजस्वी भैया ब्लैक कलर के सारा जितने मतलब उनके ऊपर में जितने पोशाक था सब ब्लैक में ही था।
ब्लैक था।
और मम्मी मेरी गाती थी तो वही मुझे ध्यान आ गया मंच पे ही कि वही गाते हैं।
हम्म,
तो हम गाए थे कि कोटवा पहिरला से हीरो ना कहई बाए तेजस्वी जी, तू त नेता बा ये तेजस्वी जी। और जब मैं ये गा ली तो फिर मुझे वहाँ पे बोला गया कि कुछ मंगल गीत गाइए।
हम्म।
तो फिर मैं वहाँ पे उनके बहनोई भी बैठे थे, शैलेश जी भी बैठे थे, तो उसी पे मैं गाई थी कि कहिया के चलल तू हवाए शैलेश भेड़ुआ, कि तहरा घरवा में चोरावा समैले, हाय सिया राम के भजो, अन धन चोरावा हो कुछो न लिहले हो, आ इनका बहिनी के बन्हा ले मोटरिया, हाय सिया राम के भजो। तो इसका, इस गाने से बहुत ज़्यादा वहाँ पे लोग खुशी मना रहे थे, डांस कर रहे थे, और एक और एक ऐसे करके मतलब चलता गया लगातार।
हम्म, तो उसके बाद कौन सा गाई आप?
हाँ, उसके बाद में तेज प्रताप भैया भी थे वहाँ पे।
हम्म।
<laughs> और मुझे उतना आइडिया नहीं था कि मैं गाऊंगी तो इतना वायरल होगा, क्योंकि वहाँ कोई यूट्यूबर लोग थे ही नहीं।
इतना वायरल होगा, हाँ। हम्म।
वहाँ भी जो थे कैमरा वाले थे, लेकिन हमें नहीं पता इतना वायरल था।
तो फ़ोन तो था ना, फ़ोन है तो मतलब आजकल चीज़ें वायरल होने में टाइम नहीं लगता।
हाँ। हाँ, मोबाइल था।
सबके पास फ़ोन है, सब अपने फ़ोन से बनाएंगे, अपने अपने फेसबुक प्रोफाइल पर डालेंगे, फिर वो ऐसे ही वायरल होगा।
जी जी, तो हम अपने पेज से लाइव थे उस वक्त पे, तो उसी वक्त पे है बहुत सारे आंटी लोग आई, आंटी लोग भी डिमांड करने लगी।
हम्म। हम्म।
वो लोग बोलने लगी कि बेटा गाओ लॉलीपॉप लागेलू, लेकिन हम तो पारंपरिक गाते हैं। तो हम बोले नहीं आंटी, उसकी जगह हम दूसरा गा देंगे, लेकिन मैं वो नहीं गा सकती हूँ।
हम्म। हम्म।
तो फिर भी वो लोग बहुत फोर्स की तो मुझे गाना पड़ा।
हम्म।
वो बोली कि नहीं इंटरनेशनल गाना है ये, हमारे भोजपुरी का आपको गाना होगा। तो फिर मैं ये भी गाई थी, और भी बहुत सारे गाने गाई थी, जिसमें गाई थी कि सुनील अंकल की वाइफ थी और उनकी बहन, सुनील अंकल की मतलब ननद और भौजाई दोनों थी।
हम्म। हम्म।
तो मैं ननद भौजाई को देख के गाई थी कि कि ननदो खइबू न पियबू मोटैबू कैसे, है अपन राजा जी के पेट पहलोटैबू कैसे। ये काफ़ी ज़्यादा आंटी लोग ठुमके लगा रही थी इस गाने पे, और बहुत ज़्यादा सब लोग मतलब अब फिर तेजस्वी भैया भी मंच पे आते हैं, तेज प्रताप भैया भी आते हैं।
हम्म। उनकी बहनों को लेके भी आपने एक गाना गाया था, तो मतलब गुस्सा नहीं हुए ये ऐसा इस, इस तरीके के गाने को सुन के?
हाँ। अब वहाँ से मुझे बोला गया था पारंपरिक में आपको मंगल गीत गाना है, लेकिन हमें ये आइडिया नहीं था कि वो नाराज़ होंगे कि खुशी होंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमें, हम बस इतना माइंड में सेट कर लिए थे कि मुझे वहाँ हंड्रेड परसेंट देना है, बाकी का जो होगा वो देख लिया जाएगा।
हम्म। हम्म। वो देख लेंगे बाद में।
जो मतलब होता है ना रिस्क लेना, <laughs> वो मैं रिस्क ली थी, और हमें नहीं पता कि वो रिस्क लेने से इतना अच्छा रिस्पॉन्स पब्लिक को मिलेगा।
हम्म। हम्म।
और वही मैं रिस्क ली। फिर उसके बाद में जब मैं मंगल गीत गाई तेजस्वी भैया तेज प्रताप भैया को लेके, तो वो लोग भी मुस्कुरा रहे थे, चेहरे पे बहुत मुस्कुराहट थी।
हम्म। हम्म।
तो हम भी देखे, फिर मैं गाने लगी कि हमारो तेजस्वी भैया के नाम आतना, अहो बड़ाई आतना, आ एगो रुपयो ना उड़ावा ले शिकायत का तना। तो फट से जब ये गाना सुनते हैं तो हंसते हैं, हंस के पीछे से इशारा देते हैं किसी को, और मतलब जो इनके आसपास के लोग खड़े रहते तो वो लोग मतलब जो आशीर्वाद होता है अपना देना स्टार्ट करते हैं।
हम्म। देते हैं। हम्म हम्म।
फिर मैं गा फिर मतलब ऐसी लगातार प्रोग्राम चलता गया हम लोगों का और बहुत अच्छा वहाँ माहौल बना था।
तो एक कोई गीत सुनाइए पूरा, कम से कम आधा आधा एक दो लाइन में।
<clears throat> हाँ, तो पारंपरिक में मैं ज़्यादा विदाई गीत गाती हूँ, जिसमें मम्मी हमारी बताई थी कि बजवाली हले बजनिया हो भैया डोलिया लिहले कहार, अच्छा तवा लिहले अपन हो भैया बहिनी संघवा जास।
हम्म।
ये जब हमारे यहाँ लड़की की विदाई होती है तब गाते हैं।
हम्म।
फिर जब लड़की जब कुछ दूर जाती है ना तो अपने माँ बाप के रास्ते में याद आता है, तो गाती लड़की बोलती है कि फिर जाहूँ आ फिर हो जाहूँ भैया हमार, घरवा मम्मी रोवत हुई हैं दीहा समुझाई, घरवा चाची रोवत हुई हैं दीहा समुझाई।
हम्म। और सुनाइए एक दो।
<laughs> और तो मेरा इंस्टाग्राम पे एक वायरल था जो था कि आ, हमरा कमर में सड़िया पेन्हवये राजा जी, दिलवा के कहरा से लागल बा, बतावा ये राजा जी, दिलवा के करा से लागल बा, कि हमरा चोटिया से लाग गइले चोट हो बलमुआ दुबरा गइले, आव आव सासु पलंग चढ़ी बैठ, आय अपना बबुआ के होरलिक्स पियाव हो बलमुआ दुबरा गईले।
हम्म। बहुत सही। तो ये लोकगीत है जिनकी वजह से हेमा जी चर्चाओं में रहती हैं। भोजपुरी में सिर्फ वही नहीं है जो आपको दिखाया जाता है और जिस पर अपने आप को लोग अ, brand star, super star, trending star कहते हैं। इसके अलावा भी पारंपरिक गीतें बहुत बहुत ज़्यादा हैं और बहुत अच्छी भी हैं। इसके अलावा भोजपुरी में अपने समाज में बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे लड़के, बहुत सारी लड़कियाँ बहुत अच्छा कुछ कर रहे हैं, जिसे प्रमोट करने की ज़रूरत है, जिसे दिखाने की। आप वो गनवा नहीं सुनाई अभी, वो जो उनके बहन के लिए आपने गाया था वो।
कौन सा? <clears throat> वही तो था आ,
<laughs> वो ना इनको सुनाने में मुझे लग रहा है थोड़ा घबराहट हो रही होगी।
हाँ, मंगल गीत था और मंगल गीत में
अच्छा, ट्रोल हुई सोशल मीडिया पे थोड़ा, उनके जो सपोर्टर थे वो आके थोड़ा सा आपको ट्रोल किए हों कि अरे ऐसे कैसे गा दी, नहीं आना चाहिए था, ऐसा कुछ विरोध हुआ था?
नहीं, ऐसा विरोध हुआ नहीं, विरोध हुआ नहीं था। कितने लोग थे जो बहुत तरीके की बातें कर रहे थे, बहुत सारे।
शादी के बाद मतलब जब सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा वो गाना, तब किसी तरीके का कोई विरोध या कुछ ऐसा ट्रो, ट्रोलिंग हुआ हो?
जी। नहीं नहीं, ऐसा नहीं, बस सब कुछ ठीक था, सब कुछ नॉर्मल था।
हम्म। हम्म।
आ, मतलब कुछ लोग थे जो हमें ही परेशान कर रहे थे।
हम्म।
सोशल मीडिया पे आके बहुत ज़्यादा हमें दिक्कत आने लगी थी। जैसे कि मैं वायरल हो गई थी तो या तो गायकी बंद कर दो, धमकियाँ आने लगी थी।
क्या बोल रहे थे लोग? हम्म।
होता है ना, जब वायरल होने के बाद चीज़ें, जब इंसान नीचे से बहुत गरीबी देख के जब आगे उठता है तो उसके पीछे के जो कुछ लोग होते हैं वो हाँ खींचते हाँ।
वो उसको खींचते हैं, उसका टांग खींचते हैं।
तो मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ था जिसमें मैं बहुत परेशान थी।
हम्म।
मैं, मेरी पूरी फैमिली परेशान थी, मेरे घर वाले परेशान थे।
हम्म।
और उसके बाद मैं एफआईआर वगैरह की सबके ऊपर।
कौन था वो पता चला?
नहीं, मुझे ये पता नहीं चला वो कौन थे लोग। हाँ, लेकिन इतना पता चला कि वो लोग ये चाहते थे कि मैं सोशल साइट छोड़ दूँ और ये सारी चीज़ें छोड़ दूँ, क्योंकि सब लोग बोलते थे भाई बिहार में जिनका भी राज चल रहा है उनका ही हाथ है हेमा पांडे के ऊपर में।
हम्म। <laughs>
<laughs> तो ये सारी चीज़ें थी और बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला तेजस्वी भैया, तेज प्रताप भैया, मतलब तेज सब लोगों का, सुनील अंकल का। आज सुनील अंकल का देन था जो मैं यहाँ पे यहाँ तक आई, बहुत सपोर्टिव।
हम्म। पूरा घुमा घुमा के गाना ना भुलवाइए, वो गाना है आपको, मैं सुनूंगी। <laughs>
हाँ, वो जो मंगल
दो लाइन बोल के और गायब नहीं होना, पूरा सुनाना है जितना है उसमें, जितनी भी कड़ी है।
<laughs> अच्छा, पूरा कड़ी सुनना है।
हम्म।
<clears throat> कि हथवा के बेग लेके घुमेली शैलेश के बहिनी, कि हथवा में बे, कि हथवा के बेग लेके घुमेली शैलेश के बहिनी, कि अब के कारा महलिया डेरा डाली, हाय सिया राम के भजो, अपना महलिया में से निकले ले तेजस्वी भैया, अपना महलिया में से निकले ले तेज प्रताप भैया, कि अब हमारे महलिया डेरा डाल, हाय सिया राम के भजो। उसके बाद में हम आते हैं तेजस्वी और तेज प्रताप क्योंकि वहाँ पे वो लोग बोले कि मंगल गीत गाना है, ये तो शैलेश जी पे था, लेकिन अब बोला गया कि तेजस्वी जी पे भी दो लाइन आप गाइए, तो तेजस्वी भैया पर भी हम गाए थे।
हम्म। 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 हम्म।
मैं नहीं चाहती कि मैं फिर से दोबारा उस वर्ड को, हाँ हाँ, और वो वर्ड को मैं दोबारा दोहराऊँ, क्योंकि हाँ वहाँ पे जब माहौल था शादी ब्याह का तो मैं नाम रख के गा दी, मंगल गीत था, लेकिन अब मैं नहीं चाहती कि बार बार इंटरव्यू में मैं उनका नाम लूँ, लेकिन हर जगह पे कितने जगह पे तो बोला जाता है।
वो कंट्रोवर्सी में फंसूं। अच्छा, ये बात है। हम्म। गाऊं। तो उनका नाम काट के वो लाइन गा दीजिए।
हाँ, कि कहिया के चलल तू हवा ये कवन भेड़ुआ, कहिया के चलल तू हवा ये कवन हितवा, कि तहरा घरवा में चोरावा समैले, हाय सिया राम के भजो, कि अन धन चोरावा हो कुछुओ ना लिहले हो, आ इनका दीदिया के बन्हले मोटरिया, हाय सिया राम के भजो। बान्हिया ओन्हिया चोरवा घरे लेके गईले हो, आ उनके देई देले भैया के से जरिया, हाय सिया राम के भजो। फिर एक था कि कमर के नीचे पहिर के आ घूमेली साड़ी हो, शैलेश जी के तीनों बहिनिया तीनों खिलाड़ी हो। ये मैं लालू सर के जन्मदिन पे गाई थी, मुझे बोला गया था गाने के लिए, हाँ तो ये मैं गाई थी, काफ़ी ज़्यादा प्यार आशीर्वाद मिला था।
गाने के लिए।
और सबसे ज़्यादा मैं धन्यवाद इसलिए देना चाहती हूँ सबको कि हमारी जो पारंपरिक गीतें थी, हाँ दी हमारा सबसे ज़्यादा वायरल तेजस्वी भैया भी तो जो गाए थे वो तो था ही, तो करोड़ों में व्यूज़ है।
सबसे ज़्यादा वायरल कौन सा है आपका गाना? हम्म, जिसको आप नहीं गाना चाहती हैं अब।
<laughs> हाँ, जो करोड़ों करोड़ों में जा रहा है व्यू। ऐसे तो मैं इंस्टाग्राम पे एक था, मैं एल्बम की नॉर्मल स्टूडियो में गाई थी कि तहरे के कन्या बनैते धनिया हो, तहरे के दुल्हा बनैते मजनुआ हो, रहित जे जतिया मार ए बाबू, कि भैया से अपना तिलक चढ़वैती हो फिर होई जईती तो हार ये जानू।
हम्म।
मैं ऐसे सोशल मीडिया पे देखती थी कि सब लोग गाते रहते हैं जातिवाद को लेके, लेकिन जो हमारे समाज में अभी चल रहा है, कितना भी हम लोग बड़े बन जाए, लेकिन जो हमारी संस्कृति में है कि हमें अपने ही कास्ट में जाना चाहिए। अब तो चेंज हो रहा है सब कुछ, लेकिन हम लोग को ऐसे दिमाग में आया था तो दो लाइन भैया लिखे हुए थे तो स्टूडियो पे मैं गाई थी।
हम्म हम्म। हम्म।
ये भी काफ़ी ज़्यादा इंस्टाग्राम पे, रील्स पे और बहुत सारे भोजपुरी सिंगर भी उठा के गाए थे गाने को। ये सब काफ़ी ज़्यादा वायरल था ना।
एक आखिरी कोई गीत शादी का माहौल हो उस पर अगर आपको गाने के लिए कहा जाए।
<clears throat> जी, शादी में तो बहुत सारे गाने होते हैं। बेटी के विदाई गीत होते हैं, हल्दी गीत होते हैं, मड़वान गीत होते हैं। मड़वान का गीत है कि लोटवा के पनिया ले ले निकले ली सुंदर बेटी, कि लोटवा के पनिया ले ले निकले ली अपन बेटी, दीना पापा गोड़ावा धो वाइए लाला। तो फिर जब माड़ो मड़वान जब माड़ो छवाता है तो लड़की अपने पापा से बोलती है, तो पापा का रिप्लाई होता है कि अब का तू धोअबू बेटी, आय अब का पखरबू हो, आ तू त जइबू आना का दुआर ये लाला, कि तू त जइबू आना का दुआर ये लाला, कि लोटवा के पनिया ले ले निकले लिया अपन बेटी, आ दीना भैया गोड़ावा धो वाइए लाला।
हम्म। हम्म।
तो इसी तरीके से पापा, चाचा, भैया, बाबा, दादा।
जो माड़ माड़ जब बैठता है तो भसुर जब आते हैं तो उन, उन हाँ, उनके जो
गुरहथी में, हाँ, कि गोर तू त रहला भसुर भैला चित काबर साँचो के, ए लागे लील पड़ाक साँचो के, आ नन्ही चुकी रहल त बकरी चरवल साँचो के, आ बड़े चका भइल त माई बहिन बेचल साँचो के, ए लागे लील पड़ाक साँचो के। तो बहुत सारे हमारे यहाँ पारंपरिक गीतें हैं।
तो जो माड़ पे गाया जाता है लड़की पक्ष से लड़के को जो आरोप लगाया जाता है, कई कई ऐसे लोकगीत होते हैं, उसमें अगर एक दो सुनाए तो।
हाँ, जैसे कि गुरहथी होता है तो लड़कियाँ भाई वहाँ बैठी रहती है, लेकिन वो लोग भी देखती हैं, सर नीचे ही करके, लेकिन वो लोग भी देखती हैं कि भाई क्या चढ़ रहा है क्या नहीं चढ़ रहा है।
हम्म। हम्म।
तो एक मेरी माता जी ही बताई थी कि अरे रोवेलिया पन हो बेटी पापा जी के हो या गावा, अरे भसुर नाले अइले पापा मांगे जोगे हो टिकावा, अरे ससुर नाले अइले पापा मांगे जोगे हो टिकावा। जब लड़की अपने पापा से शिकायत करती है तो फिर लड़की के पापा हंसते हैं और रिप्लाई वो देते हैं कि अरे हंसे ले आपन हो पापा, आ मुखे खाले हो पनावा, अरे हम देबो मांग के टीका, अरे हम देबो मांग के टीका, आ पापा तोहर हवलदारावा।
हम्म।
मतलब कि पापा बोलते हैं कि हाँ बेटा कोई बात नहीं, वो लोग नहीं दिए तो क्या हुआ, तुम्हारे पिताजी तो पहले से ही हवलदार हैं, हम दे देंगे तुमको।
हम्म।
हाँ, और लड़की का हमेशा शिकायत अपने पापा के पास ही रहती है और मम्मी के पास में ही।
और एक दो सुनाना चाहेंगी अगर आपको याद हो तो?
हाँ हाँ, बहुत सारे हैं। हम्म, कि अरे माई दूल्हा के पापा, कि अरे माई दूल्हा के पापा, रुपया के जामल हवे रे माई, रुपया कारण बेटा बेचले रे माई, रुपया कारण। अरे माई लईकी के पापा दिलदार हवे रे माई, गमछी बिछा के रुपया गिनले रे माई, गमछी बिछा के। अरे माई दूल्हा के चाचा, कि अरे माई दूल्हा के चाचा, रुपया के जामल हवे रे माई, रुपया कारण बेटा बेचले रे माई, रुपया कारण।
बहुत सही। तो ये लोकगीत है जिसको आप, मुझे लगता है अगर आप सुन पाए हों, समझ पाए हों, तो ये दिल की गहराइयों तक पहुंचता है। लेकिन अफसोस कि हमारे देश में अब इन इन चीज़ों का प्रचलन ख़त्म हो रहा है, क्योंकि भाई साहब आ गया है डीजे। अब खाना बनाने वाले बाहर से आते हैं और घर में जो महिलाएं होती हैं वो डांस करती हैं। पहले घर में महिलाएं खाना बनाती थी और डांस करने के लिए बाहर से लोग बुलाए जाते थे। अब महिलाएं डांस करती हैं और खाना बनाने वाले बाहर से आते हैं।
बाहर से आते हैं।
तो परंपराएं बदल गई हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अभी भी लोग गाते हैं लोकगीत।
हाँ, अभी भी लोग सुनते हैं कि बूढ़ावा बैठल बैठल बरेला रसरिया आ बान्हे के बकरिया ना। मतलब एक बहू शिकायत करती है अपने हस्बैंड से, उसके हस्बैंड आउट ऑफ कंट्री सोचिए चाहे आउट ऑफ स्टेट सोचिए थे, और अपने सास ससुर का शिकायत करती है अपने हस्बैंड से, तो गुस्से में बोलती है कि बुढ़ावा बैठल बैठल बरेला रसरिया आ बान्हे के बकरिया ना, बुढ़िया लइका ना खेलावे आ बुढ़ावा भैंस ना चरावे, बुढ़िया लइका ना खेलावे बुढ़ावा भैंस ना चरावे, आ बुढ़ावा बुढ़िया के मन सहकवले बा, तातल जिलेबी खियवले बाना, आ बुढ़ावा बुढ़िया के मन सहकवले बा, तातल जिलेबी खियवले बाना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये हमारी माता जी बताई थी।
आपको कैसे कांटेक्ट करें लोग? आपका कोई एक ऑफिशियल पेज होगा, कैसे ढूंढें?
हाँ, हाँ, हमारा
क्योंकि मुझे पता है कि अगर आप लोकगीत पसंद करते होंगे, आप तक ये गीत पहुंचा होगा, ये इंटरव्यू पहुंचा होगा, तो आपकी इच्छा हो रही होगी कि अगर हमारे यहाँ कोई कार्यक्रम हो तो वहाँ हेमा जी आए, तो कैसे बुलाएं आपको?
हाँ, मेरा इंस्टाग्राम हेमा पांडे वन नाइन बहुत इजी है, हेमा पांडे उन्नीस सर्च करेंगे आ जाएगा, और बायो में नंबर दिया हुआ है।
हम्म। हम्म।
फेसबुक ये फेसबुक पेज पर भी हम डाले हैं, वहाँ भी नंबर है।
हम्म।
और मेरा यूट्यूब चैनल है हेमा पांडे ऑफिशियल। ऐसे तो बहुत सारे मेरे नाम से चैनल खुला हुआ है, लेकिन हेमा पांडे ऑफिशियल वहाँ लोगो जो लगा होगा वो मेरा ही लोगो है, एच करके है, और वाइट और रेड में।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप लोग वहाँ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए।
तो आपको ये बातचीत कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको हेमा जी अच्छी लगी, आपको लगता है कि इनके गाने आ- आप तक भी पहुँचे, तो आप इनके सोशल मीडिया साइट्स पर जाकर इनको ढूंढ सकते हैं, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, जहाँ ढूंढेंगे वहाँ मिल जाएंगी। बाकी कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। नमस्ते।